रिसेंटली रियासत कर्नाटक की गवर्नमेंट ने माइनॉरिटीज़ के लिए स्कीम जारी की गई है। किस तरह का माइनॉरिटीज़ फ़ायदा उठाएं इस मौके का?
तीन लाख रुपए सब्सिडी, कार लो, ट्रांसपोर्ट कमर्शियल गाड़ी लो ना, पाँच लाख तक का लोन, इंटरेस्ट फ्री लोन देंगे। बहुत अच्छी स्कीम है, बहुत बढ़िया स्कीम बनाए हैं। जो भी हो माइनॉरिटी में, और माइनॉरिटी में दलित, क्रिश्चियन, दलित हो या ना हो, मुस्लिम, ऐसा जैन्स, ऐसा बहुत से कौम मिल को आती है। इसमें दस से पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए तक का बजट भी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर बताए थे, आ, वो वो हो रहा है। इसमें अनाउंस जो किए अच्छा सा स्कीम कर रहे हैं, मगर बात क्या है तो ये खुला नहीं है, कौन कहाँ से एलिजिबिलिटी, आधार कार्ड दो, बीपीएल कार्ड दो, फलान दो, ये सब भी ठीक है। कितने गाड़ी देंगे, कितने डिस्ट्रिक्ट में देंगे, कितने एरिया में देंगे, इसको कौन साइन करना पड़ा। ऑनलाइन में चल रहा है, पचास हजार से लाख रुपया स्कॉलरशिप है, लोन है, फंड है, ये भी चल रहा है। तो ये क्लियर होना चाहिए। हुकूमत से मेरी अपील है, मेरा हम्बल रिक्वेशन है, भाई क्लियर करो कितने लाख हजार सौ आदमी को देगा। अंधी धुन में दे नहीं सकता है। लोग अंधे और गूंगे बन के एप्लीकेशन डाल नहीं सकते हैं। किसको मिल रहा है पैसा, घर बैठे किसको मिलेगा, क्यों लेना चाहिए? तो गाड़ी कार का मतलब कमर्शियल कार में देते हैं, किसको देते हैं? क्या इसको एमएलए के लोग को देते हैं, यानी पॉलिटिकल कैडर को देते हैं? कितने एमएलए हैं? यानी दो सौ चौबीस एमएलए हैं कर्नाटक में। तो क्या दो सौ चौबीस एमएलए में एक एमएलए को चार देंगे? तो चार देंगे तो आठ सौ चार दो आठ जो भी हो, ये ना नौ सौ कार देंगे, या नौ सौ या नौ हज़ार जो भी कार है देंगे। क्या एमएलए का इन्वॉल्वमेंट नहीं है? डायरेक्ट मिनिस्ट्री से आगा, जो ऑनरेबल सीएम अनाउंस किए उनसे ही आगा क्या? ये क्लियर नहीं है, क्लियर करना चाहिए। और जो बात है वो चीज़ में मुसलमान को कितना मिलेगा, कहाँ मिलेगा? मसाजिदों में, मदरसों में, हर जगह बोला जा रहा है कि भाई मिलना चाहिए, आ, ये चीज़ देना चाहिए, अप्लाई करो, ये करो, वो करो। तो मसाजिदों में ये नहीं बोला जा रहा है कि बच्चे मासूम मुसलमान के पढ़ के नब्बे परसेंट मार्क लो। मुसलमान के मैं मेरे बेटे से, या ना मैं खुद, ये मेरे क्या बोलते हैं इसको, मेरे खांदे घट्टे हैं, मेरे को ताकत है, मेहनत पढ़ के लियो, मेहनत पढ़ के पैसा हासिल करो। ये भीख में नहीं जमा है, फुगुट में भी नहीं जमा है, ऐसा मत लीजिए। ये मैं चाह रहा हूं कि भाई मसाजिदों से, फलां से, फलां जगह से उसका ऐलान हो, मंत्रियों के, एमएलए के चिट्ठी ना बांटें, क्योंकि लोगों को पचास हजार लोगों में क्या पांच आदमी को मिल रहा है, दो आदमी को मिल रहा है, किसको गुंगे ब-, कौन गुंगे बन रहे हैं, ये बहुत ही कंफ्यूजन बना है। और लोग, बहुत से लोग जमा हुए हैं हर गली में, हर KMDC में, हर पेपर अखबार लेके देखते फिर रहे हैं मुसलमान के लोग, व्यापारी लोग, बच्चे लोग, बेवाए तमाम। ये बात कौन क्लियर करेंगे? मसाजिदों से जितना भी हो रहा है गुमराह कर रहे हैं कि वो बोल रहे हैं ये चीज़ है, ये डाल दो। कौन डालेंगे, किसको मिलेगा? एप्लीकेशन भर के डालेंगे तो ऑनलाइन में दिखेगी, ऑनलाइन में कॉपी काट के KMDC ऑफिस में रखा जाएगा, तो इसमें क्लिक किसका होगा? क्या है ये लॉटरी सिस्टम है क्या? तो क्या खेल है, क्या गैम्बलिंग है, क्या कैसीनो है, क्या है ये? तो किसको मिलना है, किसको देते हैं, कितने देते हैं, कौन अप्लाई करना चाहिए, दूसरे लोगों को ख्वाहिश क्यों देना है? तो खुला वो नहीं बोलेंगे। चीफ मिनिस्टर साहब, मिनिस्टर साहब, कमेटी के आदमी जो काम कर रहे हैं ये मंत्री के नीचे, ये लोग नहीं बोलना, A.Alam Pasha बोलेगा आप मेहनत करो, आप ताकत वाले हैं, आप इल्म वाले हैं, अल्लाह आपको इल्म दिया है, आपको जब तक जिस्म में ताकत होगी, यानी मुसलमानों को खुसूसन, ये लोग ये पैसा क्यों हासिल करेंगे? जो मेहनत, ईमानदारी की मेहनत से जो मिलता है वो चार लाख तीन लाख से नहीं, तीस करोड़ के ज़्यादा भी मिलेगा, उतनी खुशी भी हासिल होगी आपको, वो आपका हक होगा, हकूक होगा। ये जो गैम्बलिंग में दस हज़ार आदमी डाला, उसमें दो आदमी को आया। और जो क्या पार्टी का कैडर है, क्या खुला ओपन से बोलना चाहिए हुकूमत में, क्या भाई इसमें बीजेपी के झंडे के साथ जो एमएलए साइन करेगा क्या, कांग्रेस के झंडे के साथ जो एमएलए किसके पास साइन लेना है, क्या नहीं लेना है? खुला करना है, ओपन रहना है। वही मेरी अपील है, वही मैं अपील करूंगा कि भाई खुला बोल दो, लोगों को परेशान।
मार्च यानी अप्रैल से मुसलमान कर्नाटक में बहुत ही कंफ्यूज रहे हैं। हर गली में, हर जगह, हर डिपार्टमेंट की जगह क्यों लगती है। जैसा कोविड के इंजेक्शन डालने के लिए पहले हर जगह पे सौ दो सौ की इंजेक्शन को लंबी क्यू लगती, पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार देते थे, ऐसा हो रहा है। तो इसमें ब्रोकर्स हैं क्या? तो नहीं है, तो खुला करो ना। कभी लोग गंदे हैं, ब्रोकर्स गंदे होते हैं, गवर्नमेंट नहीं, सरकार नहीं। अपरंजी में कोई एक टिपका भी गलत नहीं रहता है सरकार में। तो सरकार का कमिटमेंट क्या है, सरकार क्या चाहती है, ये खुला होना चाहिए। आप कारों की बात आप कार करें कि भाई टैक्सी कमर्शियल गाड़ी कितने लोगों को दिए, ऐसा लॉटरी है क्या नहीं देंगे, कितने हजार, कितने डिस्ट्रिक्ट, कितने तालुक, कितने मोहल्ले, कितने एमएलए बोला है क्या? तभी आलम पाशा पूछता है, हुकूमतें कर्नाटक से नहीं, हुकूमतें खल्की मुसलमान के जमात से बोलता हूँ कि भाई आप मेहनत पढ़ के कमाओ ना। जब बुजुर्ग हो गए, बुजुर्गों को कोई तबके से पूछना नहीं है, बुजुर्ग है आप, आपका हक अल्लाह किधर से भी पहुंचाएगा, आपके औलाद से पहुंचाएगा, अल्लाह दौलत डालेगा, खुशियां डालेगा। तो ये फुगुट का माल लेने के लिए हमें कंपटीशन नहीं करना है, वो भी अल्लाह के ऊपर छोड़ दे, जो देगा वो मिलेगा। तो नहीं तो जब तक हमें घट है, हमें इल्म वाले हैं, मेरी सोच है आलम पाशा की, जो लोग लग, लग रहे हैं तो एमएलए का सिग्नेचर, कैटेगरी, कैडर्स ऐसे लोगों को मिलेगा। तो ये लोग मुसलमान बनना मेरी ख्वाहिश नहीं है, नमाजी लोगों को नहीं है, बुजुर्ग लोगों को नहीं है, स्टूडेंट्स को नहीं होना चाहिए। तो कैडर ही अलग है, तो ये इसका खुला होना चाहिए। कार कितना निकलेगा, ट्रैक्टर यानी कमर्शियल व्हीकल कितना निकलेगा, कितने को दिए हैं, कैसा देते हैं, उसका लिस्ट डिक्लेयर होना चाहिए। एप्लीकेशन में भी, एप्लीकेशन एकदम आम तरीके की है, इतने आदमी देंगे तो कितने आदमी को देंगे, ख़त्म नहीं हुआ है। इसको इन्फिनाइटी यानी इसका मतलब मतलब ही नहीं, पैसा कितना है, कितना देंगे, सिर्फ कांग्रेस के एमएलए को देंगे क्या, भाजपा के एमएलए को देंगे, जेडीएस को देंगे, किसको किसको देंगे, क्या नहीं देंगे, अवाम को देंगे, जो अवाम जनता आपको वोट किया, वो बात खुला नहीं है। कार देंगे, KMDC का फंड पचास हज़ार लाख रुपए देंगे, बच्चों को देंगे, वो तरीक़ा ठीक नहीं है। क्यों मैं बरसातों में, धूपों में, हया के साथ एक बैकू बच्चा क्यों खड़ेगा, क्यों जाएगा? उसको क्लैरिफाई करो कि भाई ये मार्क लेगा तो ये चीज़ है, 98% में नीट पास करेगा, सीईटी पास करेगा, ये है। ऐसा आप इसमें एकदम गाइडलाइंस बनाइए, ऐलान करो हर अखबार में, हर मीडिया में। कोई ये पर्चे आप मस्जिदों में देते हैं, मस्जिद के जो कमेटी वाले भाजपा के तरफ करते हैं, कांग्रेस के तरफ करते हैं, दड़ा के तरफ करते हैं, पूरी सियासत मसाजिदों से चलाते हैं, मदरसों में चल रही है, चाय की दुकानों में रखते हैं आप चिट्टियाँ में और तमाम बना के। ये काम पॉलिटिकल लोग, मंत्री लोग, एमएलए लोग करने दो, मुसलमानों का काम नहीं है। हुकूमत वो नहीं करती है, ये बीच के लोग करते हैं। मुसलमानों को चाहिए ये चीज़ों के ऊपर उम्मीद हटा दो, उम्मीद अपनी मेहनत के ऊपर, अपनी चीज़ के ऊपर, अल्लाह के ऊपर आप आज भी राज़ी हो जाइए। ये राज़ी में हर आदमी को मिलेगा। हमें जब तक ताकत वाले हैं, हमें कमा के लेने की, बच्चों से कमा को लेने की यही ख्वाहिश मुसलमान तबके को देना चाहिए। मुसलमान के माने हुए लीडरों, नायब सदरों, मसाजिद के कमेटी वाले तो पूरी सियासत करते हैं, सियासत में उतर गए, खड़के बयान में आ गए हैं, मौजन को इमाम को उठा के बाजू बिठा दिया, उन्होंने खुद बोल दिया ये ले लो। ये नहीं बोलते, ये बच्चे फिरते फिरते उनकी इल्म गई, उनकी इज्जत का मतलब नहीं रहता है। इस तमाम काम करते हैं। चाहिए मुसलमानों को बग़ैर KMDC के, बग़ैर माइनॉरिटीज़ के नाम लिए हुए जीना सीखना चाहिए। ये कैसीनो, ये गैम्बलिंग, ये लॉटरी सिस्टम कहाँ है, उसका क्लैरिटी होना चाहिए। जिसको मिलता है, जो लेता है, जिसका रिकमेंडेशन चाहिए, हर चीज़ एमएलए से ही हो रहा है क्या, उसका भी क्लियर होना चाहिए। तो फाइल जमेगी हजारों लाखों में, पैसा जाएगा कितने आदमियों में, क्या कानून में, क्यों छपा रहे हैं, क्यों ये चीज़ के पीछे जो मुसलमान के ताकत ताज़ा खून वाले क्यों भागा दौड़ी करें, इसमें कौन गद्दारी करते हैं, कौन दलाल है? क्या कभी एमएलए दलाल बनते हैं क्या? एमएलए अपने लोगों के लिए दलाली करते हैं क्या? ये तमाम जानना पड़ेगा। जब वो खुद दलाली कर लिए तो ये स्कीम में मतलब नहीं है।
अवाम में मतलब नहीं है, अवाम के वोट में मतलब नहीं है। वोट देना हमारा काम, मुसलमान का काम सिर्फ वोट देना है, लेना नहीं है। लेना अल्लाह से लेना है, अल्लाह देगा। जब तक हमें घट है मुसलमानों को, कोई डीसी, कोई बीसी, कोई ओबीसी नहीं चाहिए, ज़रूरत नहीं है। मगर होगी तो सही रास्ते में जाके वो लेंगे। आज रास्ता फूटा है, रास्ता कंफ्यूज्ड है। हमें जो सोच के जा रहे हैं प्लेन में जाएंगे मक्के में के लिए, जिद्दा में प्लेन उतरेगी, राजस्थान के घाट में, डेजर्ट में, बालू में उतार के यही मक्का यही मदीना करके बोलने वालों में पाँच हज़ार नहीं पाँच सौ में बुला के गए तो भी कौन भी जाएंगे नहीं। और डेजर्ट में भी उतार दिए, वो डेंजर पहाड़ों पे उतरती है तो इसकी पूरी ज़िंदगी का पैसा उसको दे के भेज देंगे, वो प्लेन में नहीं चढ़ेंगे। तो ऐसा हमारा प्लेन जिद्दा में उतरेगी, हमारा उम्रा और हज होगा। ऐसे सही प्लेन में चढ़ना है, वही मुसलमानों के लिए सही होगा। अपना टाइम, अपना बुढ़ापन, अपनी जवानी, ये तमाम बेकार हो जाएगी। अल्लाह जो जवानी और जो बुढ़ापन और जो इल्म, जो इज्जत दिया है, हमें बरकरार मुसलमान रखना है।